Hey guys, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका Vedemy के इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में बात करूंगा आपसे एक प्रोजेक्ट पोजीशंस के बारे में फ्रॉम IIT Roorkee, जो कि सिचुएटेड है उत्तराखंड में। लेकिन उस वीडियो में जाने से पहले मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूं कि जैसे कि Vedemy पे CSIR का कोर्स ऑलरेडी 10 जून से लॉन्च हो चुका है और उसमें कुछ स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन था कि लाइक कि हमारा जो सब्सक्रिप्शन आप 10 जून से स्टार्ट कर रहे हैं और क्लासेस जो 15 जुलाई से स्टार्ट हो रही है, तो अभी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो क्या हमारा एक मंथ वेस्ट हो जाएगा, हमारा सब्सक्रिप्शन जो है जुलाई के फर्स्ट वीक में ही एंड हो जाएगा। तो उन स्टूडेंट्स के लिए मैं बता दूं कि जो भी स्टूडेंट्स अभी सब्सक्रिप्शन लेगा, जो अर्ली बर्ड ऑफर था 20% का, उसमें एक और एडिशन है, वो पहले से ही एडिशन था टेंथ से, वो इन्फॉर्मेशन वहां से मिस हो गई थी कि जो भी अभी सब्सक्रिप्शन लेगा उसको वन मंथ एक्स्ट्रा मिलेगा ताकि आपका सब्सक्रिप्शन 31 दिसंबर तक वैलिड रहे, यानी एग्जाम तक वैलिड रहे। तो ये ऑफर 10 जून से ही था, उसमें डिटेल में मिस हो गया था। तो जो भी आप सब्सक्रिप्शन लेंगे आप अब से या 15 जुलाई तक, आपको वन मंथ एक्स्ट्रा दिया जाएगा। और बेनिफिट ये भी होगा कि अगर आप अभी सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं तो आपको जितनी पुरानी रिकॉर्डिंग से बैचेस की वो सारी मिल जाएंगी, तो आप आपको अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं, ताकि जब लाइव क्लास हो तो आपके एक ऐसा लाइव क्लास आपके लिए एक रिविजन बनता रहे और आप इजिली ग्रैब अप कर सके। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ऐसा मत सोचिएगा कि, कि अगर आप अभी सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपका लॉस हो जाएगा या आपसे एक मंथ का लॉस हो जाएगा। जो भी अभी सब्सक्रिप्शन लेगा उसको वन मंथ एक्स्ट्रा दिया जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अब डिटेल्स के बारे में। तो आज के इस वीडियो में बात करूंगा एक प्रोजेक्ट पोजीशन के बारे में फ्रॉम IIT Roorkee. इसका कुछ समरी मैं पहले बता देता हूँ। एक प्रोजेक्ट पोजीशन है फ्रॉम IIT Roorkee और इसमें जो एलिजिबिलिटी है, एलिजिबिलिटी है बीटेक या मास्टर्स, मास्टर्स में एमटेक एमएससी दोनों, बायोटेक्नोलॉजी या फिर अप्लाइड फील्ड से, जैसे माइक्रोबायोलॉजी biochemistry उसमें भी इंक्लूड हो जाएगा और बॉटनी जूलॉजी भी इंक्लूडेड है इसमें। और इसमें आपको जो कैसे अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए एक ईमेल दिया गया है, वहां पे आपको अपनी सीवी भेजनी है और सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट भेजने हैं। सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट का ये मतलब होता है कि आपको अपनी सारी documents from starting from tenth class to up to सारी मार्कशीट वगैरह फोटोकॉपी लेनी है, उस पर सेल्फ अटेस्ट लिख के साइन करना है और उसको स्कैन करके अपलोड करना है। चलिए बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। देख सकते हैं कि जैसे प्रोजेक्ट पोजीशन है वो है from institute of technology Roorkee, department of bioscience bioengineering. अब इसमें एडवर्टीजमेंट है प्रोजेक्ट पोजीशन के लिए। टाइटल प्रोजेक्ट देख लीजिए, adaptation of indigenous and local language system and fintech solutions for comprehensive and tribal development in Chhattisgarh state. और प्रोजेक्ट का स्पॉन्सर कौन है, तो स्पॉन्सर किया है IIT Bhilai innovation technology foundation ने। नंबर ऑफ पोजीशन, तो इसमें ये ध्यान रखिएगा जेआरएफ पोजीशन सिर्फ एक है। बात कर लेते हैं क्वालिफाइड क्वालिफिकेशंस की, तो बीटेक MTech, MSc, bioinformatics, computer science, biotechnology या फिर रिलेटेड फील्ड से। और साथ ही साथ इसमें नेट GATE क्वालिफाई होना चाहिए, या फिर या तो आप CSIR NET qualified हो या फिर GATE क्वालिफाइड हो। और जो मई 2024 में डिग्री कंप्लीट कर रहे हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स हैं बीटेक, एमटेक या मई के, लाइक कि जो बीटेक के एट सेमेस्टर में हो, एमटेक एंड मई एमएससी के फोर्थ सेमेस्टर में, वो भी एलिजिबल है। अब इनरोलमेंट्स यानी आपको फेलोशिप कितनी मिलेगी, 37,000 जैसा कि जो बढ़ी हुई थी, प्लस एचआरए मिलेगा। ड्यूरेशन क्या होगा, तो ड्यूरेशन पहले सबसे पहले वन ईयर के लिए अपॉइंट होंगे और आपके परफॉर्मेंस के हिसाब से इसे दो ईयर के लिए एक्सटेंड कर सकता है या फिर जब तक प्रोजेक्ट चलेगा तब तक इस प्रोजेक्ट को एक्सटेंड किया जा सकता है। जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ लें तो development of medicinal plants database of Chhattisgarh state, मतलब जो वहाँ छत्तीसगढ़ स्टेट के मेडिसिनल प्लांट्स हैं उनका एक डाटाबेस बनाना है। गाइडलाइंस देख लीजिए। गाइडलाइंस में जैसा कि मैंने बताया कि जो कैसे अप्लाई करना है, तो इस ईमेल में आपको अप्लाई करना है, आपको सीवी भेजनी है, एक्सपीरियंस कुछ है आपके पास तो भेज दीजिएगा, नहीं तो कोई नीड नहीं है ऐसा, और सेल्फ अटेस्टेड कॉपी डिग्री की भेजनी है। और जब आप इंटरव्यू के लिए अगर आपको कॉल आता है तो इंटरव्यू में आपको ओरिजिनल डिग्री सर्टिफिकेट ले जाना है और इसमें कोई टी ए डी ए नहीं मिलेगा। अब बात कर लेते हैं लास्ट डेट की। तो लास्ट डेट जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे 20 जून 2024 5 पीएम तक आपको मेल कर देना है। तो एक बार फिर समरी बता दूं, ये IIT Roorkee में प्रोजेक्ट पोजीशंस है। और इसमें एक चीज मैं भूल गया आपको बताना कि सबसे अच्छी बात इस प्रोजेक्ट पोजीशन की ये है, ये नोट कि अगर जो कैंडिडेट सेलेक्ट होता है वो उसको उसके पास एक अपॉर्चुनिटी होगी कि वो IIT Roorkee में पीएचडी एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकता है। तो इस प्रोजेक्ट पोजीशन का सबसे बड़ा मेन मेरिट पॉइंट ये है कि आपको फेलोशिप तो उतनी मिलेगी, साथ साथ आप IIT Roorkee में पीएचडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें मैंने आपको सारी डिटेल्स बता दी। अगर इसके बाद भी अगर आपको डाउट है तो कमेंट सेक्शन में उसे जरूर बताइएगा, हम उसे जरूर सॉल्व करेंगे। एक बार फिर से मैं सामने बता देता हूँ, ये प्रोजेक्ट पोजीशन है from IIT Roorkee biological science department में। इसमें एमएससी, एमटेक, बीटेक के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं फ्रॉम बायोलॉजिकल बैकग्राउंड। साथ ही साथ आपके पास नेट या GATE होना चाहिए। अगर आप इस प्रोजेक्ट में सेलेक्ट होते हैं तो आपके पास चांस होगा कि आप पीएचडी एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें आपको अप्लाई करने के लिए आपको सीवी और सेल्फ असिस्टेड डॉक्यूमेंट जो है इस मेल पे भेज देना है। कब? 20 जून 5 पीएम से पहले पहले। सो डाउट्स के लिए आप कमेंट सेक्शन ओपन है, जरूर पूछिएगा। तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.